Welcome back to my channel Smartiee zone. So guys, इस वीडियो में बात करेंगे RRB NTPC CBT two के बारे में। जैसे कि आपको पता है कि इसका आंसर की रिलीज़ हो चुका है और सभी कैंडिडेट ने यहाँ पर सर्वे में पार्ट लिया, बहुत सारे कैंडिडेट ने वोट किया, बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया कि सर मेरा इतना स्कोर आ रहा है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी Expected Cutoff बताया है, जिसमें कि मैंने आपको अटैम्प्ट के बेसिस से बताया था और मैंने आपको एक चीज़ कही थी, एक चीज़ ये कही थी कि जब यहाँ पर आंसर की आएगा तो जो अस्सी से नब्बे बोल रहे हैं वो कैंडिडेट आ जाएंगे किस पे, सत्तर के आसपास, ठीक है। और बिल्कुल जब सर्वे में पार्ट यहाँ पर कैंडिडेट ने लिया, जब स्कोर शेयर करा तो हम दोनों को कंपेयर किए तो बिल्कुल 90% एक्यूरेसी के साथ हमने उस टाइम भी बताया था आपको क्या आपका स्कोर रहेगा। और इस टाइम भी जो यहाँ पर सर्वे में जो रिजल्ट आया वो आप देखोगे, उससे आपको समझ में आ जाएगा कि जो कैंडिडेट नब्बे बोल रहे थे अब उनका साठ सत्तर के आसपास यहाँ पर स्कोर आ रहा है, ठीक है। क्योंकि आंसर की जब आई तो ये क्लियर हो गया कि आपके रॉ मार्क्स कितने हैं, वहाँ पर क्लियर स्कोर आपको शो होगा होगा, ठीक है। इस वीडियो में बात करेंगे लेवल फोर एंड level 6 के कट ऑफ के बारे में। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, जो कट ऑफ है वो कुछ नंबर ऑफ फैक्टर पर डिपेंड करता है, जैसे कि वैकेंसी कितनी थी, कितने गुना रिजल्ट आना है, तो रिजल्ट कितने गुना आना है, आठ गुना रिजल्ट आना है, ठीक है। ये एक अच्छी बात है कि आठ गुना यहाँ पर आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। ऑल्सो हम बात करें paper का लेवल का, तो जो paper का जो लेवल था, ठीक है, वो यहाँ पर कैसा था, वो बहुत ही अच्छा था। और paper जो था वो आपका मॉडरेट लेवल का था, इजी बिल्कुल भी नहीं आया था, मॉडरेट लेवल का आपका क्वेश्चन था। अगर हम level 6 की बात करें या लेवल 4 की बात करें, दोनों का जो लेवल था वो बिल्कुल मॉडरेट लेवल का था, ठीक है। अगर हम कंपेरिजन करें तो level 6 और लेवल 4 में कंपेरिजन करें तो लेवल 4 का यहाँ पर paper थोड़ा सा कंपेरिजन में यहाँ पर इजी था। ये कंपेरिजन है, ऐसा नहीं बोलना कि लेवल 4 का paper इजी था, लेकिन कंपेरिजन में अगर हम देखें तो level 6 का जो लेवल था वो काफ़ी ज़्यादा हाई था, because यहाँ पर ये level 6 की एग्जाम है, वो लेवल 4 की एग्जाम है, तो ऑब्वियसली बात है कि आपको लेवल ऑफ एग्जाम में कुछ यहाँ पर चेंजेस देखने को मिलेगा, ठीक है। जनरल अवेयरनेस का जो पार्ट था level 6 में काफ़ी हार्ड आया था, बहुत सारे कैंडिडेट का कहना था कि बहुत ज़्यादा हार्ड यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसके बेसिस पे ही मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जो अटैम्प्ट होगा कैंडिडेट का वो कम आएगा, ठीक है। तो ये एक मेन रीज़न था जो कट ऑफ के बारे में मैं बार बार बता रहा था आपको, कट ऑफ इस बार कम जाएगी। अगर हम देखें यहाँ पर तो आप देख सकते हो ये मैंने सर्वे यहाँ पर क्रिएट करा था, जिसमें कि आप देखो मैक्सिमम कैंडिडेट जो है 42% कैंडिडेट है वो बोले साठ से सत्तर के बीच उनके स्कोर आ रहे हैं, ठीक है। साठ से सत्तर यानी कि आप समझ सकते हो 42% कैंडिडेट की ये स्कोर है। और उसके बाद देखें तो फिर सत्तर से अस्सी के बीच में करने वाले कुछ कैंडिडेट हैं, ठीक है। तो इसके बेसिस पे हम देखें तो ओवरऑल यही यहाँ पर रिजल्ट आ रहा है कि जो आपका कट ऑफ है वो इस बार कम रहेगा, उतना भी हाई नहीं जाएगा जितना कि कैंडिडेट बोल रहे थे कि सर मैंने अस्सी अटैम्प्ट करा, नब्बे अटैम्प्ट करा, हो सकता है कट ऑफ अस्सी नब्बे के आसपास जाए, तो उतना भी इस बार हाई नहीं रहना है, ठीक है। और जो कैंडिडेट का स्कोर मैंने आपको पहले बताया था सेम वही Expected Cutoff यहाँ पर भी रहने वाला है। जिन कैंडिडेट ने भी, मैं यहाँ पर एक ओवरऑल जोन के बारे में बता रहा हूँ, ऐसा नहीं कि कोई स्पेशली यहाँ पर बता रहा हूँ कि इस जोन का कट ऑफ रहेगा, एक ओवरऑल अटैम्प्ट आपको बता रहा हूँ कि अगर आप इतना अटैम्प्ट करते हो, किसी भी जोन से आपने अप्लाई करा है, बिल्कुल आप इस एग्जाम को क्वालिफाई कर जाओगे। अगर हम यहाँ पर आ, कुछ और नंबर ऑफ फैक्टर कंसिडर कर लें तो दूसरा ये एक फैक्टर है कि आपका जो अटेंडेंस था वो सेवेंटी फोर परसेंट ही था, ठीक है।
एक्सपेक्टेड था कि 80 परसेंट के आसपास अटेंडेंस होगा because C B T two exam है, यानी कि वन जिन्होंने क्वालिफाई करा होगा, काफ़ी मेहनत करा होगा, तो बहुत कम ऐसे कैंडिडेट होते हैं जो दूसरा स्टेज अपना छोड़ देते हैं, ठीक है। तो 74 परसेंट यहाँ पर अटेंडेंस थी। अगर हम अटेंडेंस की डाटा की बात करें तो आपने देखा होगा अटेंडेंस 74 परसेंट था, एक लाख अस्सी हज़ार कैंडिडेट यहाँ पर अपेयर होने थे, पर 74 परसेंट कैंडिडेट ही अपेयर हो पाए थे एग्ज़ाम में। तो इससे अटेंडेंस भी थोड़ी कम थी, जिसकी वजह से और आपके चांसेस है कि कट ऑफ कम जाएंगे, ठीक है। तो बहुत सारे एनालिसिस के बेसिस पे अगर हम बात करें यहाँ पर कि क्या आपका कट ऑफ रहेगा, हम यूआर की बात करते हैं, एक सेफ अटेम्प्ट का बात करते हैं, हम बहुत ज़्यादा यहाँ पर डीप में नहीं इसको एनालाइज करेंगे कि क्या आपका टॉपर के स्कोर रहा है या क्या वगैरह वगैरह स्कोर रहा है। यहाँ पर हम सिर्फ ये बात करेंगे कि कितने अटैम्प्ट वाले का सिलेक्शन हो सकता है। इतना ही डाटा मैंने कलेक्ट करा वो इनफ है इस चीज़ को यहाँ पर बताने के लिए कि इतना रह सकता है लगभग। अगर हम बात करें तो नॉर्मलाइजेशन यहाँ पर नहीं है। प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि नॉर्मलाइजेशन होगा, क्योंकि उस टाइम तक क्लियर नहीं था कि आ, हर एक जोन का जो एग्ज़ाम हुआ है एक ही shift में हुआ है, ठीक है। बहुत सारे कैंडिडेट बोल रहे थे कि सर दो shift ओं में एग्ज़ाम कंडक्ट कराए, इसलिए मैंने बोला था कि वहाँ पर नॉर्मलाइजेशन में भी हो सकता है, लेकिन RRB NTPC ने खुद एक नोटिस जारी करा और बोला है कि कोई भी नॉर्मलाइजेशन इसमें नहीं होगा। तो यानी कि जो मैं स्कोर आपको बता रहा हूँ एग्जैक्ट उसी के आसपास आपके कट ऑफ रहेंगे। अगर हम बात करें यूआर की, लेवल फोर या level 6 से सिक्सटी फाइव से लेकर सेवेंटी फाइव के बीच जिन कैंडिडेट ने अटैम्प्ट करा है, बिल्कुल आपके चांसेस है कि आप आगे के स्टेज के लिए जा रहे हो, ठीक है। जिनकी भी स्कोर 65 से लेकर 75 के बीच है, यूआर कैंडिडेट हो, बिल्कुल आगे की तैयारी में लग जाओ, आपके चांसेस है कि बिल्कुल आप इस एग्जाम को सी बी टी टू को क्वालिफाई कर लोगे, बहुत ज़्यादा चांसेस है, ठीक है। ये एक Expected Cutoff है। आगे हम चले ओबीसी पे, तो ओबीसी की हम बात करें कि ओबीसी की यहाँ पर क्या Expected Cutoff रह सकती है। देखो, जो कैंडिडेट भी 62 से लेकर 68 के बीच यहाँ पर स्कोर कर रहे हैं, बिल्कुल वहाँ पर वो क्वालिफाई कर जाएंगे अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हो तो, ठीक है। इतना अगर आपका स्कोर है डेफिनेटली आप यहाँ पर क्वालिफाई कर जाओगे। जो लेवल ऑफ एग्ज़ाम रहा है, जो कैंडिडेट के अटेम्प्ट रहे हैं, जो अटेंडेंस रहा है, उसके बेसिस पे हम देखें तो इतना यहाँ पर जाने की कट ऑफ चांसेस हैं। अगर एससी और एसटी की बात करें, जो भी candidate candidate S C S T से बिलोंग करते हैं, अगर आपने सिक्सटी प्लस कर लिया है, कोई ज़रूरत नहीं आपको कट ऑफ वाली वीडियो देखने की, आप बिल्कुल यहाँ पर आगे की तैयारी में लग जाओ। अगर आप एससी और एसटी कैंडिडेट हो, 60 प्लस अगर आपने कर लिया है, इतना स्कोर आ रहा है, डेफिनेटली आप आगे की तैयारी करो, आपका सिलेक्शन होना, सी बी टी टू क्वालिफाई होना बिल्कुल कंफर्म है, ठीक है। तो ये है आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। हर एक चीज़ को मैंने यहाँ पर एनालाइज करके आपको बताया, हर एक चीज़ का रीज़न नहीं बताया कि किस वजह से मैं बोल रहा हूँ कि कट ऑफ इस बार में भी कम रह सकता है, क्योंकि यहाँ पर कुछ फैक्टर हैं, जैसे कि आपका लेवल ऑफ एग्ज़ाम हो गया, अटेंडेंस का रेशियो हो गया, ठीक है, जिसके वजह से आपके कट ऑफ कम जाने की चांसेस है। और नॉर्मलाइजेशन है भी नहीं, तो ऐसा नहीं कि इसे कैंडिडेट ने अटैम्प्ट किए साठ और उनके नंबर बढ़ के हो जाएंगे सत्तर, ठीक है, ऐसा भी नहीं होना है। यहाँ पर जितना आपने करा होगा उतना ही आपका यहाँ पर स्कोर रहेगा, वो बढ़ने वाला नहीं है, क्योंकि यहाँ पर कोई भी नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला अप्लाई नहीं करा गया है, ठीक है। तो ये है आज की वीडियो, मिलते हैं गाइस अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.